नमस्कार मैं अमन्दी पिलानिया और आप देख रहें पंजाब केसरी टीवी फिलाल जीन्द में मोजुद हैं आज जीन्द में सर्पचों ने अêtes महारेली का आयोजन किया था और सरकार के खिलाब कड़े फैसले घ्लाब लेंने कहा उन्हों से कहा है देखिए आज जो हमारी महारेली थी ये सकती परदर्शन था और हमारे जो भी है आम ग्रामीन हमारे साथ जूड़ा है क्यों 30-35 जारा आदमी आपे जूड़े हैं क्यों मीडिया नहीं दिखाएगी सब कुछ सामने दिख रहा है क्यों मीडिया भी सरकार की खरीदी होई है तो तो खुद जुम्मेवारे हुआ इस तरह के बोर्ड लगाए जाएंगे और 2024 के अंदर हम बीजेपी और जेजेपी का सुपड़ा साप करने का काम करेंगे इसरेली से सरकार पर कुछ असर पड़ेगा देखिए सरकार पर असर पड़े या ना पड़े आज मेला जो हमारी है बेटियां जो देश का गोरव है उनको सडकों पे गसिता जा रहा है तो उमीद तो नहीं है पर फिर भी जो भी हमारी लड़ाई है ये गाउं बचाओ देह हातबचाओं की लड़ाई है हम डट के मुकावला करेंगे किसी भी कीमत पे हम बच्छे नहीं यह तेगी कुरा दिखिए माम जन इस सरकार से इतना परिशान हो चुका है क्यों सारा सारा जो भी आम करमचारी है किसान है और सरपंच है और मैलाएं भी जो ये नरेगा वाले और कोई भी किसी वरग को नहीं चोड़ा इस सरकार ने तो इसका जो परिणाम है इनको दो जार चोबिस के अंदर क्योंकि बीजेपी और जेजीपी का बिल्कुल सुंपड़ा साफ होगा यह थे हमारे साथ संतोस बैनिवाल दडबा कला से यह सरपच है इनोंने अपने विचार रख्याज जीन्द में महारेली का आयूजन किया गया था उस रेली में सरकार के खिलाब कड़े फैसले लेने का काम सरपचों ने किया है और 20 जून को सांसुदों का गहराओ सरपच करें जीन्द से पंजाब केसरी के लिए मैं मंदीप पिलानिया हूँ